गुरुर ब्रह्मा गुरुर विश्णुर गुरुर देवो महेश्वर गुरुह साक्षाथ परब्रह्म तस्मेश्री गुरवे नमाहा तस्मे श्री गुरवे नमाह सवने जैस स्वमिनाराण्ड आपने ख्याल चे छिल्ला त्राण दिवस्ती आपने महिमानों महिमा ये विशे उपर प्रवचन सामणी रहा छिये गैकाले आपने वाद करिये ती संतना महिमानी संतनों अद्भूत महिमा छे वेदों मा उपनिशदों मा शास्त्रों मा गणी गणी जग्या ये संतना महिमानी वाद करी छे गुरूना महिमानी वाद करी छे एने स्पष्ट शब्दों मा क्यवा मा आव्यू कि जे व्यक्तिने पुतना जिवन ने अंदर साधना मार्ग मा साचा गुरू मल्या समझीलों येने भगवाननों साक्षात कर थही चुक्यों छे येने आत्मानों साक्षात कर थही चुक्यों छे ये स्वभा प्रकूर्तिने मायाती मुक्त थही चुक्यों छे मंगला चरण माज आपने श्लोक ग्णान करू गुरूर ब्रह्मा ये वा साचा संत छे येने ब्रह्मानी उपमा आपी छे ब्रह्मा स्रुष्टिनु सर्जन करे छे गुरूर विष्णु विष्णु भगवान जगतनु पोशन करे छे गुरूर देवो महिश्वरह शीवजी पोते संहार करे छे गुरूर जीने ब्रह्मानी उपमा आपी शीवजीनी उपमा आपी विष्णु भगवान नी उपमा आपी अनि एवा जे गुरू छे केवा छे गुरू हुँ साक्षात परब्रह्म एने ने भगवानने साक्षात संबंद छे वा गुरूने हो नमस्कार करू छुक जे गुरू पोताना योगनी अंदर आवेला साधकना जिवननी अंदर थी तमाम दुर्गुणुनों विनाष करी सत्गुणुनु सर्जन करे छे ब्रह्मस्तरुपी भुमेका सुधी पहुचाडे छे भगवाननों साक्षात करे छे एना सत्गुणुनु पालन पोश्ण औने रक्षन क अतिय अपार महिमा छे अने एटला माटे व्यास भगवाने श्रिमत भागवत नी अंदर अद्भूत महिमा ख़वा छे अने एश्लोक नुँ अनुसंधालने इने महराजे पण बोताना वचनाम्रत नी अंदर वाद करी के जेने एवा साचा संतनी अंदर आत्मबुद्धी नती थै प्रिती नती थै सएव गोखरह यस्यात्म बुद्धी कुणपेत्रि धातुके स्वधी कलत्रादिशु भवम इज्जदी ही यत्तिर्थ बुद्धी सलिलेन करहिचित जने श्वभिग्नेशु सएव गोखरह के जेवी रिती आपणने पोताना शरीर नी अंदर आत्मबुद्धी छे धन कलत्रादिक नी अंदर आत्मबुद्धी ममत्त बुद्धी छे संपती वैभवनी अंदर मालीकी पणानी बुद्धी छे, पवीत्र नदी अने तिर्थ सानों नी अंदर तिर्थ पणानी बुद्धी छे एवी प्रकारनी बुद्धी जे व्यक्तिय पोताना साधना मार्गमा जीवन नी अंदर साचा संतमा नथी करी एवी तिर्थपणानी बुद्धी नथी करी, पुज्य पणानी बुद्धी नथी करी, आत्मबुद्धी नथी करी तो ए व्यक्ति कदाच तिलग चानलो करतो होई, गड़ामा कंटी पेरी होई, मुखमा भगवाननु नाम लेतो होई, गंगा गुदावरी और तिर्स स्थानों नी अंदर यात्रा करवा माटे जतो होई, मुटा मुटा यगन करतो होई, लाखो करोड रुप्यानु दान करतो ह समाज सिवानु कार्य करतो होई, कथा करतो होई, प्रवचन करतो होई, पारण करतो होई, तप करतो होई, व्रत करतो होई, अरे कदाच माता पिता नो त्याग करी, कुटुम कभीला नो त्याग करी, संसार ना विशयो नो त्याग करी, साधुना कपडा पेरीने बेटो होई परन्तु साचा संतनी अंदर, साचा गुरूनी अंदर आत्मबुद्धी नथी करी, पृती नथी करी, पुज्यभाव नथी थेओ, सदभाव नथी थेओ, तो एक गोखर, एटले गोशुखरह गधेडानी उपमापी, आकु घडे, अंत्रदस्टी करावे, विचार करता मुक की दे, एवी प्रकार नो अद्बूत महिमा, महराज ये वच्नाव्रत नी अंदर कयो छे, और इटला माटे व्यास भगवाने भागवतना अग्यार मा सकंद नी अंदर कयो, कि तस्माद गुरूम प्रपद्धेत जिगिनाशु श्रेय उत्तमम, शाब्दे परेच निष्ण अतम ब्रह्मनी समुपाश्रयम जेने, मोक्षनी प्राप्ति करवी छे, माया मोक्त थवू छे, भगवानना धामना अधिकारी थवू छे, गुरू निष्रणा गतिव सिवकारो, एक गुरू केवा होई, शाब्दे परेच निष्णा अतम, भगवाननु जे असल स्वरुप ग्णान छे, एक ग्णाननी अंदर आतम साथ करिव होई, भगवाननों साक्षात कार कर्यो होई, भगवाननी स्वामी सेवक भावे भग्तिने उपासना करता होई, इवा गुरू निष्रणा गति स्विकारों मा आबे, तो भगवानना धामना अधिकारी बनी शकाय छे, पृष्टु भगवाने स्वयम नारज्जी ने कहुँ छे, दुरुवासा मूनी ने कहुँ छे, जयारे दुरुवासा मूनी ए अमरिष राजानों अपरात कर्यो, अन्टिये वक्ते वगवाननों सुधर्शन चक्र दुरुवासा मुणी नी पाचळ और अने मारवा माते फरीओ त्यारे गणा गणा देव देवताओ पासे गया परन्तु बद्धा हे के अतों बगवाननों मुकेलू सुधर्शन चक्र चे भक्तनी रक्षा माटे नू चक्र ये अमारा थी पाचु वड़ी शके नहीं। ये अनुँ जीवन छे अनी पक्ती छे अनी उपासनाने छे अनी अध्यात्मिक्ता छे तमारे या सुदर्शन चक्र थी बचवू होई। तो दुर्वासा मुनिने केवाम आवू के तमी अमरिष्ट राजा पासे जै अने अमनी माफी मागो। तो सुदर्शन चक्र पाचू फरे कारण के साधवो रदयम महियं साधुनाम रदयम त्वहं। बद अन्यत तने तेन जानन ती नाहम ते ब्योव मनागपी भगवाने दुर्वासा मुनिने कवों के अमरिष्ट राजा जेवा आत्म दिवेदी भक्त संत छे मारू रदय छे अने हूं यहनू रदय छो। ए मारा सिवाई दुनियामा कई जानता न थी ग्याहिं आशकती पृतिने वासना न थी एवीज रिते उम पन एना सिवाई बिजू कई जानतो न थी कारण के संत दुनियानी अंदर छे इटला माटे लोको भगवान न अस्तित्वने स्विकारे छे भगवाननी भक्ती करे छ बगवान नो भजन करें चें बगवानी आग्नान नो पालन करें चें जुपडए मानस पासेज करें अन्हें भगवान विष्टू ना केवा प्रमाने जयारे अंपरीश राजा पासेज आप्पी मागी तरा सुदर्शनं चक्र पाच्षू वड़िऊ आवो अद्भूत महिमा भगवाने पुताना संतनों कहो छे आवाज प्रकान शब्दों मुक्तानन स्वामिये जे भगवानना रदय मां छे भगवाननी जबान उपर छे ये शब्दों मुक्तानन स्वामिये पुताना किरतन ने अंद लख्या भगवाने नारज जी ने कहो के नारद मेरे संत से अधिक नकोई। नारद मेरे संत से अधिक नकोई। नारद मेरे संत नारद मेरे संत से अधिक नकोई। लक्ष्पी जी तो एनी दासी छे अणि 68 तिरत मारा संत ना चरने। आपणने गंगा गोदावरी आतमामनों महिमा समझाई छे महिमा छे कोटी वात नथी। परन्तु ए तमाम तिर्थो करता पण साचा संत नों महिमा विशे छे 68 तिरत मारा संत ना चरने। कोटी गंगा ने कोटी काशी। प्रमुक्स्वामी महराज्यवा साचा संत महांस्वामी महराज्यवा साचा संत ना रदैना भाव साथे महिमा साथे प्रेम थी उत्साथी दर्शन करवामा आवे चरंस परश करवामा आवे तो करोड करोड वखत गंगाजी मा गुदावरी मा अने हुँतो एम कवो के ब्रह्म मांड़ नी अंदर जेटलना तिर्थो छे तमाम तिर्थो करवा माझे पुन्य था एना करता अपन अनंद गणु पुन्य हामा थी था है। अथ भूठ मैंमा संतनों रहलो छे अन इपला माटे माहराजे वच्ना मरत मा कहो कि यवा संतना दर्शनने उचू छू यवा संतनी चरण रजने हूं माते चड़ाओ छो एस संत मारू रद请छे अने यवा संतनी अंदर भगवान अखंड निवास करीने रहे छे अद्बूत महिमा श्रीजी महराज ये पोते वचना मृतनी अंदर कहो छे अने यवी जवातो रामचरित मानस्तना लेखक कवी तुलसी दाज जिये लख्यू अपने जानिये शे कि व्यास भगवाने भगवतनी अंदर नव प्रकार्नी भग्ति निवाद करी शे श्रवणं, किर्तनं, विष्णोहोस्परणं, पादसेवनं, अर्चनं, वंदनं, दास्यं, सक्यं, आत्मनि वेदनं और नव प्रकार्नी भग्ति निवाद जीये बतावी श्रवणं भगवाननी कथा सामढ़वी ए पेली भग्ति शे परंचो तुलसिदाजी रामचरित मानस्तनी अंदर व्यास भगवानना सिद्धान्त थी थोड़ा जुदा पड़ीने पेली भग्ति बतावैशे प्रतम भग्ति संतन कर संगा दुसरी रती मम कथा प्रसंगा मारा मते सवती प्यली भक्ती कोई पन होय तो साचा संतनों समागम करू येनी कथावारता सामलवी येनू मननचिंतन करू येनी सेवा परीचरिया करवी येना दर्शन करवा येनू मननचिंतन करू प्रतम भक्ती संतन कर संगा के जार संत मड़े चे त्यार पचिप भगवाननी कथानो लाब मड़े चे भगवान शुँँछे तत्वणों आपने महिमां समझाए चे अपने साचा संत मड़े त्यार समझाये चे इतला माटे पूताणी एक बिजी साकिबा पड़ लख्यो बिनू सतसंग नहरी कथा सामबढ़ जो, बिनु सतसंग माने के सतसंग साचा संत न मले त्यां सोधी, भगवान नी कथा न थी थती, भगवान नी कथा नो लाब न थी मलतो, बिनु सतसंग न हरिक था, ता बिन मोह न जाय, मोह गये बिन रामपद होवत नहीं अनुराद, मोह निनी वृथ्ती साचा संत मले, क्यारपशी थईशकेचे, अने मोह निनी वृथ्ती थया सिवाय, रदैयनी धर्ती उप्प, रदैयना सियासनी इंδर भगवान नी मुर्ति बिराजमान थईशकति न थी, तो भगवानना साक्षात कार माटे, आत्माना साक्षात कर माटे माया मुक्त थवा माटे संतनो संतना संगनो संतनी सेवानो संतना दर्शननो संतनी आग्ना पालवानो संतनो मनन जिन्तन करवानो अने संतना सानिध्यनो अने संतनी कुपाद्रिष्टिन आशिरवातनो केटलो मोटो महिमा छे ए जो समझाई जाए तो बिड़ो पार्थ ही जाए, आपना अहो भाग्य, अहो भाग्य, अहो भाग्य, अहो भाग्य छे के परम फुज्य, प्रमक स्वामी महराज, प्रगड ब्रह्म स्वरुप महन स्वामी में महराज जिवा साचा संत, जैने साधू कही शकाए, जैने संत कही शकाए, जैने मुर करी लेवी आवती काले आगर ना महिमानी वातों आपने हाजी सांबढ़वाना छिये जये स्वामी नारायन